कुछ समय पहले किसान भाइयों, मैंने दो वीडियो अपलोड किए थे। एक तो था सामान्य विधि से गन्ना प्लस सरसों की बुआई और दूसरा था किसान भाइयों ट्रेंच मेथड, उसमें गन्ना प्लस चने की बुआई दिखाई गई थी। तो आज इन दोनों पर मैं आपको अपडेट दिखाने वाला हूँ। तो पहले देख लेते हैं किसान भाइयों, सरसों प्लस गन्ने की सामान्य विधि से बुआई। मैं इसके आप ऊपर पहले भी एक बार अपडेट आपको दिखा चुका हूँ, लेकिन तब तक गन्ने के पौधे काफ़ी छोटे थे और काफ़ी कम संख्या में थे, लेकिन इस समय इसमें काफ़ी जमाव हो चुका है गन्ने के पौधों का और सरसों भी काफ़ी बड़ी बड़ी हो गई है। तो मैंने सोचा क्यों ना किसान भाइयों के साथ शेयर किया जाए। तो किसान भाइयों, ये देखिए इसमें सरसों के पौधे काफ़ी बड़े हो चुके हैं और ये जो गन्ना का हमारा पौधा है ये भी काफ़ी बड़े बड़े हो चुके हैं और काफ़ी गन्ने के पौधे इसमें उगाए हैं। तो इस तरीके से किसान भाइयों इसमें एक साथ दोनों चीज़ें उगाई गई थी। अगर इसका किसान भाइयों समय समय पर मैं आपको अपडेट देता रहूँगा, रिजल्ट काफ़ी अच्छा रहा तो इस तरीके से भी हम गन्ना प्लस सरसों की सामान्य विधि से बुआई कर सकते हैं। अब देख लेते हैं किसान भाइयों चना प्लस गन्ना। किसान भाइयों ये ट्रेंच विधि मेथड से बुआई इसकी की गई थी और ये देखिए इसमें मैं आपको दिखाने आया हूँ, इधर से मैं गुजर रहा था तो मैंने सोचा क्यों ना किसान भाइयों को इस पर एक अपडेट दिखा जाए। ये इसकी बुआई की गई थी किसान भाइयों छः अक्टूबर में और आज हो चुकी है तेईस तेईस अक्टूबर, तो यानी कि सत्रह दिन हो चुके हैं किसान भाइयों। और सत्रह दिन में आप देख पा रहे हैं ये चने के पौधे देखिए काफ़ी स्वस्थ और काफ़ी बड़े बड़े हो गए हैं इसमें। और जो ये हमारे चने के पौधे हैं किसान भाई, ये तो लगभग पूरे खेत में उग चुके हैं और काफ़ी स्वस्थ और काफ़ी बड़े बड़े हो चुके हैं, लेकिन गन्ने के जो पौधे हैं किसान भाई वे इसमें अभी तक इतनी मात्रा में नहीं उग पाए हैं, यानी कि उनका पूरा जमाव अभी नहीं, नहीं हो पाया है। कुछ गन्ने के पौधे दिखाई देने लगे हैं, मैं आपको देखिए थोड़ा दिखा भी देता हूँ। ये देखिए इनमें जमाव पड़ चुका है और कुछ पौधे तो किसान भाइयों इसके काफ़ी निकले हुए हैं, मैं और भी आपको थोड़ा दिखा देता हूँ। लेकिन ये एक हफ्ते के अंदर अंदर किसान भाइयों सभी गन्ने के पौधों का जमाव हो जाएगा और उसके बाद मैं इस पर आपको एक अपडेट और दिखा दूंगा। तो किसान भाइयों समय समय पर मैं आपको इसके ऊपर अपडेट दिखाता रहूँगा ताकि हमें आने वाले समय में पता चल सके कि हमें इससे चने की कितनी पैदावार मिली और गन्ने का हमारी फसल किस तरीके की होती है। तो अगर अच्छी पैदावार किसान भाइयों इनसे हमें मिल पाती है इस वर्ष, तो हम अगले वर्ष इस तरीके से भी इनकी बुआई कर सकते हैं और अच्छी पैदावार ले सकते हैं। तो चने की पैदावार किसान भाइयों काफ़ी अच्छी रहेगी क्योंकि चना काफ़ी महंगा है और इसी वजह से इसमें ये बुआई की गई है ताकि अच्छी पैदावार हमें दोनों फसलों से मिल सके। तो किसान भाइयों आप D Garden चैनल के साथ बने रहे, मैं समय समय पर आपको इस पर अपडेट दिखाता रहूंगा ताकि आने वाले समय में हम भी इस तरह की बुआई इसकी कर सके अगर अच्छी पैदावार हमें इससे मिल पाती है तो। और अब बात कर लेते हैं किसान भाइयों थोड़ी एक फसल और मैं आपको दिखा देता हूँ, गोभी की फसल, जो कि मैंने कुछ समय पहले बीज से इसकी बिजाई की थी। यानी कि आप जैसा सभी जानते हैं इसको पौध से लगाया जाता है, लेकिन मैंने सीधे इसकी बीज से बिजाई की थी। मैं एक बार आपको पहले भी अपडेट इसमें दिखा चुका हूँ, काफ़ी बड़ा बड़ा इसमें खरपतवार हो गए थे तो किसान भाइयों मैंने हाथ से ही जड़ से उखड़वा दिए थे, लेकिन इस बार मैं खुरपी से इसकी निलाई करवा रहा हूँ।
और किसान भाइयों, ये देखिए लेबर मैंने लगा दी है और ये गोभी की फसल मेरी काफ़ी बड़ी बड़ी हो गई है, यानी कि पौधे काफ़ी बड़े बड़े दिखाई देने लगे हैं। मैं आपको थोड़ा दिखा भी देता हूँ। तो किसान भाइयों, इसमें हम सीधे बीज से बिजाई की गई थी, वैसे पौध नहीं लगाई थी, तो ये हमें सीधे ही काफ़ी अच्छा बड़ा फूल दे देंगे। ये फूल गोभी के पौधे हैं किसान भाइयों, और मैं समय पर समय पर इसके ऊपर भी आपको अपडेट देता रहूँगा, ताकि कोई किसान भाई गोभी की फसल इस तरीके से लेना चाहे तो इस तरीके से भी उगाई जा सकती है। तो ये थे किसान भाइयों आज के तीन अपडेट। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आए होंगे। पसंद आए हो तो मेरी वीडियो को आप लाइक कर दें, शेयर कर दें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। एक नई जानकारी के साथ किसान भाई अगली वीडियो में फिर मिलते हैं। तब तक के लिए सभी किसान भाइयों को नमस्कार।